नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल ट्रेडिंग आईक्यू में। यहाँ पर हम टेक्निकल एनालिसिस और ट्रेडिंग से जुड़े वीडियोज आपके लिए लेकर आते हैं। अगर आप भी ट्रेडिंग और टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम Candlestick chart और उसकी अलग अलग टाइप की कैंडल फॉर्मेशन के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, Candlestick chart पर जाने से पहले हम जानते हैं चार्ट के बारे में। शेयर मार्केट में शेयर्स या वे सभी इंस्ट्रूमेंट जिनको हम ट्रेड करते हैं, उनकी प्राइस टाइम के अनुसार चेंज होती रहती है और इस प्राइस का टाइम के साथ में जो ग्राफिक रूप में रिप्रेजेंटेशन होता है उसी को चार्ट कहते हैं। चार्ट तीन प्रकार के होते हैं, लाइन चार्ट, बार चार्ट और Candlestick chart. लाइन चार्ट और बार चार्ट के बारे में मैंने पिछले टेक्निकल एनालिसिस वाले वीडियो में समझाया है, जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर हम केवल Candlestick chart के बारे में विस्तार से जानेंगे, क्योंकि यही चार्ट आजकल टेक्निकल एनालिसिस में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। Candlestick chart में प्राइस को कैंडल यानी कि मोमबत्ती की शेप में दर्शाते हैं, इसीलिए इसे Candlestick chart कहते हैं। किसी विशेष समय के एक कैंडल से हमें चार प्रकार की जानकारी मिलती है, वे है open price, low price, high price और क्लोज प्राइस। और यही चारों प्राइस किसी भी टेक्निकल एनालिस्ट को एनालिसिस करने के लिए चाहिए होती है। एक कैंडल में दो पार्ट होते हैं, उसकी बॉडी और उसकी विक। कैंडल की बॉडी के दोनों सिरे ओपन प्राइस और क्लोज प्राइस को बताते हैं और उसकी विक हाई प्राइस और लो प्राइस को दर्शाती है। अगर किसी कैंडल में क्लोज प्राइस ओपन प्राइस से ज़्यादा है तो इसका अर्थ है कि प्राइस ऊपर जा रहा है और ऐसी कैंडल को जनरली हम ग्रीन कलर से दर्शाते हैं और इसे बुलिश कैंडल कहते हैं। अगर किसी कैंडल में क्लोज प्राइस ओपन प्राइस से कम है तो इसका मतलब है मार्केट नीचे जा रहा है। ऐसी कैंडल को हम बियरिश कैंडल कहते हैं और इसे रेड कलर से दर्शाते हैं। Candlestick chart समझने में इजी है और यह हमें मार्केट के बारे में बहुत पावरफुल संकेत देता है। Candlestick chart आपके मार्केट एनालिसिस की स्किल को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर देता है, इसीलिए यह दुनिया भर के टेक्निकल एनालिस्ट के बीच में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। Candlestick chart का यूज हम शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में, हेजिंग में, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में, इक्विटी ट्रेडिंग में, कमोडिटी में और लगभग सभी इंस्ट्रूमेंट में कर सकते हैं। Candlestick chart में किसी भी शेयर का प्राइस विशेष स्थान पर पर्टिकुलर टाइप का कैंडल फॉर्मेशन बनाता है, जिसको देखकर हम ये पता लगाते हैं कि शेयर के प्राइस में अब किस प्रकार का मूव आने वाला है। फिर उसके अनुसार ही हम शेयर को बाई और सेल करते हैं, जिससे कि हमें प्रॉफिट होने के चांस बढ़ जाते हैं और नुकसान के चांस कम हो जाते हैं। कैंडल फॉर्मेशन के आधार पर कैंडल्स कई टाइप की होती है। Normal candle, marubozu candle, doji candle, hammer candle, hanging man candle, pin bar candle, engulfing candle, morning star, evening star आदि। इन सभी कैंडल्स की अलग अलग खासियत होती है और ये सभी हमें विशेष स्थान पर ट्रेड के विशेष सिग्नल देती है या ट्रेड के लिए कंफर्मेशन देती है। इन सभी कैंडल को और उसकी खासियत को हम यहाँ विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं माराबुजू कैंडल। माराबुजू एक जापानीज शब्द है जिसका अर्थ है एक का दूसरे पर डोमिनेंस दिखाना या फिर पूरी ताकत से किसी पर हावी हो जाना। इस कैंडल की खास बात यह होती है कि ये एक लंबी कैंडल होती है और जिसकी विक नहीं होती, और अगर होती भी है तो वह बहुत ही छोटी होती है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि माराबुजू कैंडल में विक कैंडल की बॉडी की पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वह माराबुजू कैंडल मानी जाती है और हमें ट्रेड कंटिन्यू रहने के लिए स्ट्रॉन्ग सिग्नल देती है। अगर यह माराबुजू कैंडल ग्रीन कलर की में बनती है तो इसका मतलब है कि मार्केट में बायर्स ने कंट्रोल ले लिया है, यानी बायर्स सेलर्स पर पूरी तरीके से हावी हो गए हैं। अब स्ट्रॉन्ग बाइंग आने वाली है। और अगर कैंडल रेड कलर में होती है तो इसका मतलब है सेलर्स ने मार्केट पर कंट्रोल ले लिया है, यानी कि सेलर्स बायर्स पर हावी हो चुके हैं। अब स्ट्रॉन्ग सेलिंग होने वाली है। जब भी कोई अप ट्रेंड चल रहा है तो अप ट्रेंड में डोजी कैंडल के ठीक बाद बियरिश माराबुजू बनती है तो इसका मतलब है एक स्ट्रॉन्ग बेरिश सिग्नल होता है, यानी कि अब बहुत ही तगड़ा स्ट्रॉन्ग बियरिश मूवमेंट बनने वाला है। और जब भी कोई डाउन ट्रेंड चल रहा है तो डाउन ट्रेंड में डोजी कैंडल के ठीक बाद में बुलिश माराबुजू बनती है तो इसका मतलब है स्ट्रॉन्ग बुलिश सिग्नल मिलने वाला है और स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड बनने वाला है। तो दोस्तों ये थी माराबुजू कैंडल की सारी जानकारी। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। Thank you.